नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी Geography की सेकंड वीडियो स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिसके अंदर जो हमारा बच गया था कि भारत की जो सीमा है वो किन-किन देशों के साथ लगती है, उनके साथ क्या-क्या डिस्प्यूट है, विद मैप आज की हम इस वीडियो में कवर करेंगे। अच्छा, पिछली वीडियो के अंदर यानी पार्ट वन के अंदर हमने Introduction of India का हमने क्या देखा था पार्ट वन में कि भारत की लोकेशन, जैसे कि ये जो Latitude है वो भारत Latitude में कितने से कितने पे, अ, कितने डिग्री में फैला हुआ है। Longitude भी हमने जाना था कि भारत का Longitude विस्तार कितना है, Latitude विस्तार कितना है। ग्लोब के बारे में हमने जाना था, Latitude Longitude के बारे में हमने जाना था। तो ये सारी चीज़ें जो है हमने पिछली वीडियो के अंदर कवर कर ली थी। पीडीएफ भी आप लोगों को प्रोवाइड करवाई गई है, टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, इस वीडियो के भी और पिछली वीडियो के भी। तो बेस्ट ये रहेगा कि ये वीडियो, ऐसा नहीं है कि आज आप पहली बार देख रहे हैं, पिछली वीडियो नहीं देखी है तो ये समझ में नहीं आएगी। बेशक समझ में आएगी क्योंकि इसमें कोई कॉन्सेप्ट पिछले वाला नहीं है, लेकिन वो इन्फॉर्मेशन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो पिछले दी गई थी, क्योंकि वो एग्जाम में आ सकती है आपके सामने। क्लियर? तो पिछली वीडियो जरूर देखनी है आपको। एक अलग से प्लेलिस्ट बना रखी है Geography करके, तो आप वहां से पिछली वीडियो भी देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो में कि हम क्या-क्या करने वाले हैं, इसको देख लेते हैं। देखिए, हमने पिछली वीडियो में जैसा देखा था कि Boundary of India हमने शुरू करते थे कि भारत की सीमाएं। तो भारत की सीमा देखिए दो तरीके से डिवाइड किया गया है भारत की सीमा को। दो तरीके से कैसे, एक तो है जलीय सीमा यानी वाटर Boundary. वाटर Boundary कैसे कि कौन-कौन से राज्य जो हैं वो समुद्र के साथ अपने सीमा साझा करते हैं या फिर तट उनके लगते हैं, तो एक ये हो जाता है। क्वेश्चन पूछा जाता है कि कितने राज्य, ध्यान सुनना, कि कितने राज्य वो समुद्र, समुद्र के साथ लगते हैं, जलीय सीमा साझा करते हैं, तो कितने हो जाते हैं, तो नौ हो जाते हैं। इसका ध्यान रखना, ये रही आपके सामने, यहाँ पर लिखे हुए हैं एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, तो नौ राज्य आ जाते हैं। क्वेश्चन पूछा भी गया है, मल्टीपल टाइम जो है वो क्वेश्चन पूछा जाता है इसके ऊपर कि कितने राज्य जो हैं वो, अ, भारत के समुद्र के साथ लग रहे होते हैं या सीमा साझा कर रहे होते हैं, तो एक ये हो जाता है। फिर एक आता है लैंड Boundary. लैंड Boundary जैसे कि कौन-कौन से राज्य जो हैं वो, कौन-कौन से जो देश हैं वो भारत के साथ सीमा साझा कर रहे होते हैं, थल सीमा साझा कर रहे होते हैं, तो ये हमने देखा था। और ये हमने इसमें पाकिस्तान को कवर कर लिया था। भाई क्या था कि जब हम लैंड Boundary स्टार्ट किया था, वाटर Boundary को आज हम कवर कर लेंगे। लैंड Boundary में हमने सबसे पहले पाकिस्तान को कवर कर लिया था कि पाकिस्तान भारत के कौन-कौन से राज्य से लगते हैं, जैसे राज गुजरात हो गया, राजस्थान हो गया, हिमाचल, पंजाब हो गया, और इधर ये जम्मू कश्मीर हो गया, जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी हो गया एक तरीके से, तो इनके साथ साझा कर रहा होता है। और यहाँ पर हमने देखा था कि इसके साथ विवाद क्या-क्या है भारत के, भाई क्या किन किन चीज़ों को लेकर भारत का जो है वो पाकिस्तान के साथ विवाद में लगा हुआ है, और विद मैप के साथ इन चीज़ों को हमने समझते आए थे। और आज हम, हम करेंगे जो जितने भी जो देश बच गए हैं, चाहे वो थल सीमा के बच गए हों चाहे वो वाटर Boundary वाले बच गए हों, तो उन सब चीज़ों को हम कवर करने वाले हैं। क्लियर। तो सबसे पहले आते हैं अफगानिस्तान के ऊपर, लाइन वाइज आते हैं ना, अफगानिस्तान के बाद फिर देखते हैं। तो देखिए अफगानिस्तान की Boundary की बात करें तो भारत का कौन सा राज्य है अफगानिस्तान के साथ अपनी सीमा साझा करता है, तो यहाँ पर आ जाता है जम्मू कश्मीर। अभी फिलहाल ये यूनियन टेरिटरी है, लेकिन वो अभी जो पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर है जिसके ऊपर पाकिस्तान ने अपना कब्जा कर रखा है, मे बी आने वाले टाइम में वो हमारा ही होगा, क्योंकि अखंड भारत का सपना बहुत जल्द पूरा होगा। ये जो बेटा है वो शायद अपने बाप से कब तक नाराज रहेगा, या फिर कहेंगे कि बेटे को अपने बाप के अंडर तो आना ही पड़ेगा, वही बात हो जाती है। तो स्टेट जो है ध्यान रखना जम्मू कश्मीर है, और हमारा जो देश है वो अफगानिस्तान के साथ कितनी सीमा साझा करता है, तो ये हो जाता है 106 किलोमीटर। देखिए बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको पाकिस्तान का जब आपको चैप्टर कराया था पिछली वीडियो में, आपको बता दिया था कि के टू कहाँ पर है और पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में भारत और इनके बीच की लाइन को क्या कहा जाता है, ये हमने पिछली वीडियो के अंदर हमने देख लिया था, बहुत अच्छे से कवर किया था। कौन कौन सी नदियाँ वहाँ से निकल रही होती हैं, सारी तो नहीं की थी लेकिन नदियों से रिलेटेड थोड़ा बहुत मैंने आपको वहाँ पर करवा दिया था। इसमें हम आगे बढ़ रहे हैं अफगानिस्तान से, तो मैं पिछले का रेफरेंस कम करूँगा, आगे की चीज़ों को रखूँगा। तो Boundary हो जाएगी हमारे सामने अफगानिस्तान की 106 किलोमीटर। अब यहाँ पर इस Boundary को कोई नाम तो दिया गया होगा ना, इस Boundary को नाम दिया गया है डूरंड रेखा। अच्छा, डूरंड रेखा भारत और पाकिस्तान के बीच की लाइन को क्या कहा जाता है, ध्यान रखना ये चीज, एक है रेड क्लिफ रेखा, ओके। और यहाँ पर अफगानिस्तान और भारत की बीच की लाइन को मतलब की रेखा को क्या कहा जाता है, Boundary को क्या कहा जाता है, तो डूरंड रेखा। अब आगे चलते हैं। अब यहाँ पर आप मैप से देखेंगे तो ये वाला जो इतना एरिया जो है ना, चलिए एक दूसरे मैप से समझाता हूँ। यहाँ पर यहाँ पर आप देखिए ये वाला जो मैप का एरिया आप देखेंगे ना, ये वाला एरिया सिर्फ और सिर्फ इतना एरिया, सिर्फ इतना एरिया, ये है डूरंड रेखा। और यहाँ पर आप ये एक चीज़ देखेंगे ना, ये line of control, line of control यहाँ से शुरू होती है, इसके ऊपर पी ओ के कह सकते हैं, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है ये। कश्मीरियों को जैसे सपना दिखाया गया था ना कि हम आज़ाद बनाएंगे, तो आज़ाद वजूद कुछ नहीं, पाकिस्तान उसको अपने अंडर ही ले रहा है। <clears throat> सॉरी, हाँ, तो यहाँ पर हो जाता है, यहाँ पर पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर और पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर और भारत के बीच में जो रेखा जो या फिर कहीं की जो लाइन है वो उसको हम कहते हैं line of control, line of control यानी एल ओ सी कहा जाता है। तो एल ओ सी किस किस के बीच में, पाकिस्तान और भारत के बीच में, ओके। अब यहाँ पर किस किस, यहाँ पे पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर और भारत के बीच में आ जाती है चीज़, क्लियर। तो पाकि अफगानिस्तान से कोई अपना डिस्प्यूट है नहीं। हम अगले देश पे आ जाते हैं, अगले देश का नाम है चाइना। तो चाइना से कौन कौन से जो राज्य हैं वो टच करते हैं, एक तो सबसे पहले हमें ये देखना है। तो जम्मू कश्मीर हो गया, तो जम्मू कश्मीर ना कहकर मैं ये कहूँगा कि जम्मू कश्मीर की जगह लद्दाख कर लीजिए यूनियन टेरिटरी, तो लद्दाख आ जाएगा यहाँ पर यूनियन टेरिटरी। हिमाचल प्रदेश हो गया, उत्तराखंड हो गया, सिक्किम हो गया, अरुणाचल प्रदेश हो गया।
अब यहाँ पर जो Boundary जो लेंथ है हम इसको देख लेते हैं कितनी लेंथ है इसकी Boundary की, तो 3488 किलोमीटर है। और क्या इस कुछ Boundary को कुछ कहते भी हैं, तो एक छोटा सा एक नेम दिया इसको गया है, name of boundary McMahon line, मैकमोहन रेखा कहा जाता है इसको। क्लियर, एक बार मैप में हम देख लेते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर आप देखेंगे तो लद्दाख यूनियन टेरिटरी आ जाते हैं, यहाँ पर हिमाचल प्रदेश हो जाता है, यहाँ पर उत्तराखंड आ जाता है यहाँ पर, ओके। और नीचे इधर चलते हैं तो सिक्किम आ जाता है, यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश आ जाता है। तो इतने जो देश हैं ये ये चैन चीन जो देश है इसके साथ भारत के ये राज्य जो है वो टच कर रहे होते हैं। तो एक चीज़ ये ध्यान रखनी है। अब बात करते हैं इस मैकमोहन रेखा की। एक्चुअल में ये मैकमोहन रेखा जो है वो क्या है, इंडिया तिब्बत चीन इनके बीच में विवादित है। विवादित क्या कहेंगे कि यहाँ पर ची ये तिब्बत हुआ करता था, तिब्बत हुआ करता था। तो तिब्बत क्या था, आ, नेपाल वालों से बड़ा परेशान था। तो नेपाल वालों से बड़ा परेशान था, तो नेपाल वाले तिब्बत वाले, ये जो एरिया है ना यहाँ पर तिब्बत अभी दिखाऊंगा आपको, ये जो एरिया है वो पूरा तिब्बत हुआ करता था, ये सारा एरिया तिब्बत हुआ करता था, ठीक है। तो ये जो एरिया था तिब्बत का, इसमें नेपाल वाले जो अपना कब्जा कर रहे थे, ऐसा तिब्बत वालों का कहना था। तो तिब्बत वालों ने हेल्प मांग ली चीन से, चीन को कहा कि देखिए हमारी हेल्प कर लीजिए। तो चीन ने हेल्प की, और चीन ने जब हेल्प की तो इसका आधा एरिया हड़प लिया था। तो जब आधा एरिया हड़प लिया था तब भारत और तिब्बत के बीच में आधा एरिया तिब्बत के मतलब रह गया था, भारत और तिब्बत के बीच में एक Boundary बना दी गई थी, आधा जो एरिया चीन के पास चला गया था। और भारत तब भारत और तिब्बत के बीच में एक क्या कहेंगे कि एक लाइन ड्रॉ की गई थी 1914 के अंदर, मैकमोहन रेखा जो है वो यहाँ पर ड्रॉ की गई थी। ये आप देखेंगे ना मैकमोहन रेखा आ जाती है यहाँ पर, तो मैकमोहन रेखा यहाँ पर ड्रॉ की गई थी तिब्बत के बीच में। तो ये तिब्बत का एरिया था। लेकिन क्या हुआ, 1959 आते आते चीन ने इस पूरे तिब्बत के ऊपर कब्जा कर लिया, इस पूरे तिब्बत पे कब्जा कर लिया। अब जब पूरे तिब्बत पे जब कब्जा किया 1959 में, आपको पता है कि दलाई लामा उस वक्त जो थे यहाँ पर थे तिब्बत में, तो उनको बचाकर भारत जो है वो अपने यहाँ पर हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला में लाकर उनको शरण दे देते हैं, जिससे जो है वो चीन नाराज हो जाते हैं। नाराज होने के बाद चीन अटैक कर देता है भारत के ऊपर 1962 के में। तब जब ये अटैक करता है तो ये अक्साई वाला Aksai Chin, Aksai Chin जो है ये एरिया हड़प लेते हैं। और आज भी चीन ये कहते हैं कि जो आप ये अरुणाचल प्रदेश देख रहे हो ना, ये तिब्बत का साउथ वाला हिस्सा है, और तिब्बत का साउथ वाला हिस्सा होने के कारण ये तिब्बत का हिस्सा ही मानता है, और यानी कि वो अपना हिस्सा मानता है और इसको हड़पना चाहता है वो। और इसलिए आपने कभी देखा होगा बहुत टाइम यहाँ पर एक तरीके से माहौल बहुत ज़्यादा टेंस रहता है। कभी कभी जो चीन की जो आर्मी है वो अंदर आ जाती है, इस एरिया के अंदर आ जाती है और यहाँ पर खेल रहे बच्चों को भी ले जाती है। ऐसा थोड़े दिन पहले एक इंसिडेंट हुआ था, एक बच्चे को ये चक के लेके गए थे, या फिर बहुत टाइम ये जो है बहुत टाइम से यहाँ पर कोई भी नागरिक है यहाँ से उठा के अपने एरिया में लेके चले जाते हैं और फिर उनको कुछ टाइम बाद वो रिलीज़ कर देते हैं। ऐसा नहीं कि रिलीज़ नहीं करते, रिलीज़ कर देते हैं। लेकिन एक तरीके से ये दिखा रहे हैं कि भारत का, भारत में ही रहने वाला एक नागरिक जो है उसका किडनैप कर लिया जाता है दूसरे देश के द्वारा। तो काफ़ी ज़्यादा टेंस वाली टेंस माहौल है यहाँ पर।
और चीन जो क्या कर रहा है, यहाँ पर काफ़ी सारे गांव बसा भी चुका है इस एरिया के अंदर, अपने अपने अकॉर्डिंग उनको नाम दे रहा है। जैसे चीन वहाँ के अजीब गरीब नाम चलते हैं तो वो नाम भी दे रहा है। तो ये एक तरीके से चीन की टैक्टिक है इस एरिया को हड़पने की। तो ये बार बार इसको ऊपर आक्रमण या फिर कहें कि दबाव बनाए रखता है। तो ये हो गया हमारे सामने। तो 1962 के अंदर आपको एक विवाद देखने को मिलेगा, उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो Boundary विद चाइना के अंदर जो डिस्प्यूट है उसको हम कवर करते हैं। तो डिस्प्यूट एक में आ जाता है इंडो चाइना वॉर 1962। देखिए भारत, मैंने कहा ना, भारत जब दलाई लामा को बचाकर अपने देश के अंदर शरण दे दी थी, जिससे चीन जो है वो काफ़ी भड़क गया था। आपने सुना होगा ना, इससे पहले क्या होता था कि हम कहते थे भारत चीनी भाई भाई। तो ये ऐसा क्या हुआ था कि अब एक आंख नहीं सुहाते दोनों को। तो रीज़न ये था कि यहाँ पर भारत ने दलाई लामा को बचाकर अपने पास रख लिया था। तो 1962 के अंदर जो वॉर होता है तो चीन क्या करता है, Aksai Chin का हिस्सा हड़प लेता है। अब यहाँ पर Aksai Chin आप ये देखेंगे ना, ये देखिए ये वाला लद्दाख का जो एरिया है वो यहाँ पर हड़प लेता है, जिसका ये नाम इसने अपनी तरफ से नाम दे रखा है Aksai Chin, ये है भारत का। इधर यहाँ से पी ओ के यहाँ पर ये ले गए पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर। और यहाँ पर ये वाला जो एरिया है ये है तो किसके पास था, ये था पाकिस्तान के पास ये वाला एरिया, लेकिन इन्होंने किसको दे दिया, ये चीन को दे दिया। इसके ऊपर भी काफ़ी विवाद हुआ था कि भाई तुम ऐसे कैसे दे सकते हो, हमारा एरिया है और तुम इसको ऐसे डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हो। क्लियर। अब आगे चलते हैं। तो आपको उम्मीद उम्मीद करता हूँ कि आप चीज आपको ये चीज़ें समझ में आ रही ही होंगी। विद मैप के साथ चीज़ें करते हैं तो बहुत अच्छे से चीज़ें क्लियर हो जाती हैं। ओके, अब डिस्प्यूट नंबर दो पे आते हैं। तो डिस्प्यूट नंबर दो में आ जाता है हमारे सामने Bhramaputra River. तो Bhramaputra River जो है वो आपको पता है कि चीन से चेमायुंगडुंग ग्लेशियर जो है वो यहाँ पर पड़ता है, यहाँ पर पड़ता है। तो यहाँ से जो है वो इससे जो है वो ब्रह्मपुत्र नदी निकल रही होती है। तो ब्रह्मपुत्र नदी जो है वो हमें, हम भारत में कहते हैं ब्रह्मपुत्र नदी को, एक्चुअल में जो भारत में नहीं होती तो इस नदी को दूसरे नाम से पुकारा जाता है। तो ये जो आपके सामने लिखा हुआ ना सांगपो, सांगपो जो है वो इस नदी को कहा जाता है चीन के अंदर, ठीक है। सांगपो इस रिवर को कहा जाता है चीन के अंदर। यहाँ पर आप ये नाम देखेंगे ना, तो ये अब ये जो सांगपो है जो ये ऊपर ऊपर की तरफ से बहती हुई भारत में अरुणाचल प्रदेश से ये एंट्री करती है। तो जब अरुणाचल प्रदेश में जब एंट्री करती है तो इस नदी को कहते हैं दिहांग, दिहांग कहा जाता है। अरुणाचल प्रदेश में भी इस नदी को ब्रह्मपुत्र ना कहकर दिहांग कहा जाता है। लेकिन जब ये एंट्री करती है कहाँ पर, असम में, तो असम में इसको ब्रह्मपुत्र कहा जाता है। तो ब्रह्मपुत्र असम में कहा जाता है। और जब ये ब्रह्मपुत्र जो है वो इसमें बांग्लादेश में जब एंट्री कर जाती है तो बांग्लादेश में इसको जमुना कहा जाता है। तो ये नाम हो जाते हैं कि चीन में क्या कहा जाता है, अरुणाचल प्रदेश में हमारे ही राज्य के अंदर, हमारे देश के राज्य के अंदर इसको क्या कहा जाता है, बांग्लादेश में इसको कहा क्या क्या कहा जाता है। और इधर से गंगा आ रही होती है तो गंगा जब इसमें दो हिस्सों में डिवाइड होती है, एक तो पश्चिम बंगाल में वो हुगली नदी कहते हैं, और ये जो एक बंगाल में यानी बांग्लादेश में चली जाती है इसको पद्मा कहते हैं। तो पद्मा और जमुना दोनों मिलकर मेघना का निर्माण करती हैं और यहाँ पर सुंदरबन का डेल्टा बना देती हैं। तो काफ़ी चीज़ें मैंने आप लोगों को इस यहाँ पर इस मैप से समझा दी हैं। तो ये जो सांगपो जो रिवर है यानी कि ब्रह्मपुत्र जो रिवर है, ये हमारे डिस्प्यूट का कारण बना हुआ है। अब कैसे बना हुआ है? क्योंकि जो ये ब्रह्मपुत्र है इसके ऊपर चीन जो है वो डैम बना रहा है। जो तीन डैम है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जागू, जांगमू और जियाचम। बड़ी ही अजीबोगरीब नाम है क्योंकि चीन अजीबोगरीब नाम रखता है, वहाँ के अजीब ची चा चू चू ऐसे ही हैं, तो वो ऐसे नाम रखते हैं, तो नाम आपको याद करने पड़ेंगे, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये तीनों डैम। एक बार आपको मैप पर इन तीनों डैम की लोकेशन समझा देता हूँ। तो ध्यान रखना केवल एक ही डैम नहीं है, काफ़ी सारे डैम भी हैं, लेकिन ये तीन इंपॉर्टेंट हो जाते हैं हमारे सामने। और एक डैम आता है मिडोग, मिडोग भी काफ़ी बड़ा एक डैम है, इससे काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होने वाली है भारत को, क्लियर। तो लेकिन ये देखिए, एक जागू हो गया, एक जोंगचू हो गया, एक जियाचा हो गया। स्पेलिंग थोड़ी सी अलग हो सकती है लेकिन प्रोनाउंसिएशन देख लेना, ऐसे ही होता है यहाँ पर, आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो ये जो तीन डैम है, एक ये चौथा है लेकिन इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन ये तीन जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इससे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है भारत को। अब उन प्रॉब्लम्स की भी बात करेंगे कि क्या-क्या प्रॉब्लम हो रही है भारत को इन चीज़ों से। देखिए कि चाइना के जो डैम है वो कंसर्न यानी भारत के लिए क्यों इतनी चिंताजनक बने हुए हैं। एक तो एग्रीकल्चर के लिए, एग्रीकल्चर के लिए क्यों? देखिए जब इतने बड़े जो डैम बनाए जाते हैं, इतने इतने डैम बना लिए गए, तो नदी अपने साथ जो भी बहाकर जो भी मिट्टी लेके आ रही होती है, देखिए मैं आपको बताता हूँ कि जितनी भी बड़ी बड़ी सिविलाइजेशन होती है ना, वो आपको नदी के किनारे ही मिलेंगी। क्यों मिलेंगी नदी के किनारे? रीज़न ये है कि नदी ऊपर से पहाड़ों से बह कर आती है तो अपने साथ मिट्टी के छोटे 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 कण लेके आती है, और जब वो ज़मीन पर यानी प्लेन में पहुँचती है तो अपने साथ इधर उधर इनको बिखेर देती है, जिससे क्या होता है आसपास की जो ज़मीन है वो बहुत ज़्यादा उपजाऊ हो जाती है। तो ये जो अपने साथ बहाकर जो मिट्टी लाती है इसको सिल्ट कहते हैं, बहुत उपजाऊ मिट्टी होती है ये। और ब्रह्मपुत्र क्या करती है, ऊपर से आ रही होती है तो अपने साथ छोटे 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 कण बहकर अपने साथ लाती है। लेकिन अगर डैम बनाएंगे तो वो जो सिल्ट है वो वहीं रह जाएगा, नीचे दब जाएगा वहां पर, और इससे क्या होगा, आगे जो हमारे हमारे देश के अंदर जब ये नदी एंट्री करेगी तो यहाँ पर ये सिल्ट पहुंच नहीं पाएगा, पहुंच नहीं पाएगा तो यहाँ की उपजाऊ क्षमता जो है वो कम हो जाएगी, फसल उगाने में दिक्कत होगी, अच्छी फसल नहीं होगी, तो इससे कहीं ना कहीं एग्रीकल्चर प्रभावित होगा हमारे सामने। क्लियर हो गया? तो एक तो ये प्रॉब्लम होगी, और इसके बाद दूसरी प्रॉब्लम क्या है, वाटर रिसोर्सेज। वाटर रिसोर्सेज कैसे? देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये अपस्ट्रीम बांध, अपस्ट्रीम होता है कि ऊपर की तरफ, और एक डाउनस्ट्रीम होता है नीचे की तरफ, मतलब कि नदी जो है वो ऊपर की तरफ से नीचे की तरफ आ रही है, यानी चाइना ऊपर की तरफ हो गया, तो अपस्ट्रीम बांध के निर्माण का डाउनस्ट्रीम क्षेत्र पर बहुत ज्यादा प्रभाव पड़ता है। चीन ने दावा किया है कि वो एक रन ऑफ द रिवर जल विद्युत परियोजना का निर्माण करेगा। रन ऑफ द रिवर जल विद्युत परियोजना का मतलब हो जाता है कि पानी ऐसे बह रहा है और उस पानी को रोक कर नहीं बल्कि इसी पानी के अंदर जो है वो टरबाइन लगा दिए जाएंगे, जिससे वो घूमने लग जाएंगे और इससे बिजली बिजली जो है वो जनरेट होने लग जाएगी।
लेकिन कहा जा रहा है कि आप इतने बड़े टरबाइन लगाएंगे, भले ही आप डैम ना बनाएं, आप चलते हुए पानी का यूज़ करेंगे, उसे बिजली बनाएंगे, लेकिन वो तब भी कहीं ना कहीं भारत को प्रभावित करेगा आने वाले टाइम के अंदर, ऐसा एक्सपर्ट्स का कहना है। क्योंकि इससे आने वाले टाइम में जल कहें कि मानसून नहीं है तो मानसून ना होने के कारण वहाँ पर क्या होता है, पानी की कमी देखने को मिल सकती है इन बांध के कारण, ऐसा एक्सपर्ट्स का कहना है। दूसरा ये सिस्मोलॉजिकल इम्पैक्ट, यानी बाहर जो भूकंप वाली जो परिस्थिति है इससे बनती है। आप अगर जानते हो तो हिमालय एक नया माउंटेन है, यंगर माउंटेन है। तो हिमालय के अंदर आपने देखा हो तो एक फोल्ड माउंटेन है। फोल्ड माउंटेन का मतलब होता है जब दो प्लेट आपस में टकराती हैं तो ऐसे ऊपर की तरफ ऐसे ऊपर उठ जाती हैं, तो ये फोल्डिंग माउंटेन आते हैं। अगली वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को माउंटेन ही करवाने वाला हूँ। तो ये फोल्ड माउंटेन का उदाहरण है और सबसे यंग माउंटेन है। तो यहाँ पर क्या है कि अगर आप ऐसी एक्टिविटीज़ कर रहे हो जहाँ पर आप इतने बड़े बड़े डैम बना रहे हो, तो यहाँ कहीं ना कहीं भूकंप की गतिविधियाँ बहुत ज़्यादा होती रहती हैं और ये चीज़ जो है वो डैम बनाना, इतनी बड़ी तौर पर कंस्ट्रक्शन करना, वो एक तरीके से भूकंप को आमंत्रित ही करना है। तो इससे काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होगी। भूकंप का एरिया जो है वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव एरिया है और आप वहाँ पर ये सब चीज़ें कर रहे हो तो ऑब्वियसली प्रॉब्लम होने वाली है। एक ही हो गया। फिर इसके बाद कहा जा रहा है वाटर एज ए वेपन, कि पानी को आप एक हथियार के तौर पे यूज़ करोगे। अब ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि पानी को हथियार के तौर पे कैसे यूज़ कर सकते हैं। देखिए, एक अपस्ट्रीम क्षेत्र, अपस्ट्रीम का मतलब होता है ऊपर, अप, अप मतलब ऊपर, अपस्ट्रीम ध्यान रखना। देखिए, अपस्ट्रीम क्षेत्र होने के नाते क्या आता है, चीन को नदी प्रणाली में वाटर स्टोर या डायरेक्ट करने के लिए बांध या बुनियादी ढांचे के निर्माण में बहुत ज़्यादा लाभ प्राप्त होते हैं। मतलब कि ऊपर से पानी आ रहा है तो ऑब्वियसली वो डैम बनाएगा, यहाँ पर डैम बनाएगा तो कहीं ना कहीं इस पानी को डाइवर्ट करने की वो कोशिश करेगा। भारत मतलब कि चीन नहीं बल्कि भारत भी करता है ऐसी चीज़ें। कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ पर भारत में से नदियाँ निकल रही होती हैं और भारत के एरिया में से जब नदियाँ निकल रही होती हैं तो वो दूसरे देश में एंट्री करती हैं, तो भारत वहाँ पर भी डैम बनाता है। तो इस चीज़ को भी हम देखेंगे। तो जब चीन जो है वो ऊपर की तरफ से नीचे में पानी आ रहा है तो ये चीन का एरिया हो गया, तो यहाँ पर उसने डैम बना दिए। तो डैम बनाने के कारण यहाँ पर क्या होता है कि काफ़ी सारा काफ़ी सारी प्रॉब्लम क्रिएट होती है नीचे वाले क्षेत्र में, क्योंकि पानी कभी कम कर देंगे कभी ज़्यादा कर देंगे। अभी आपको एक एग्रीमेंट के बारे में बताता हूँ कि भारत और चीन के बीच में एक एग्रीमेंट हुआ था। उस एग्रीमेंट में भारत ने चीन को कहा था कि आप ना मई और अक्टूबर के महीने में, अक्टूबर के महीने में जो मानसून का सीज़न होता है, आप उस वक्त हमें बताएंगे अपने एरिया के बारे में, हाइड्रोलॉजिकल डेटा आप प्रोवाइड कराएंगे, जिससे आप लेवल बताते रहेंगे कि नदी का पानी कितना है, उसका लेवल आप हमें बताएंगे। क्योंकि ताकि क्या है कि नीचे के एरिया को उससे मतलब एक इन्फॉर्मेशन हमें मिल जाएगी। ऊपर अगर ज़्यादा पानी है तो हम नीचे की ओर से ऐसा सिस्टम बना के रखेंगे कि उस पानी को हम सही से यूटिलाइज कर सकें या फिर उसको सही से निकालने के हमारे सामने आ, सही सिचुएशन हो या फिर सही साधन हो हमारे सामने। तो ये एग्रीमेंट हुआ था। लेकिन क्या हुआ कि 2017 में ये एग्रीमेंट हो गया था, मान भी गया था चीन, लेकिन 2017 में डोकलाम इशू हुआ था, आपको पता है डोकलाम विवाद हुआ। तो डोकलाम विवाद में क्या हुआ, चीन ने अपनी रिपोर्ट दी नहीं, मतलब रिपोर्ट देनी थी कि आप बताएंगे कि पानी कितना है नदी के अंदर, ये लेवल आप भारत को बताएंगे, एग्रीमेंट हुआ था। लेकिन 2017 में जब डोकलाम विवाद हुआ तो इसने अपनी रिपोर्ट नहीं दी, रिपोर्ट नहीं दी, जिसके कारण ये चीज़ें सामने निकल कर आई कि भाई आप कहीं ना कहीं ये जो समझौता हुआ है उसको तोड़ रहे हो और वाटर को एज ए वेपन यूज कर रहे हो। क्लियर यहाँ पर? तो एक ये चीज़ होगी। और हालांकि 2018 में इसे शुरू कर दिया गया था, लेकिन कहीं ना कहीं ये जो चीज़ बता रही है डेटा को रोकना, वो ये बताता है कि चीन जो है वो पानी को एक तरीके से हथियार के तौर पे यूज़ कर सकता है और करेगा भी, वो ऑब्वियसली कर चुका है। और एक जो है वो इकोलॉजिकल इम्पैक्ट पड़ेगा कि जो जिस एरिया के अंदर ये जो जीव जंतु हैं, प्रजातियां हैं, इसके ऊपर जितनी भी कंस्ट्रक्शन करोगे बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ने वाला, गंभीर प्रभाव पड़ने वाला पड़ने वाला है। तो ये सब चीज़ें होंगी हमारे सामने ब्रह्मपुत्र नदी से रिलेटेड चीज़ें कि क्या क्या डिस्प्यूट है और कैसे कैसे प्रॉब्लम आ सकती हैं भारत को इससे। पीडीएफ जो है वो आप लोगों को प्रोवाइड करवाई जाएगी, टेंशन नहीं लेना है कि पीडीएफ कहाँ मिलेगी, ये सारी चीज़ें आपको लिखी लिखाई मिलेंगी। अब यहाँ पर आगे चलते हैं और एक और चीज़ है हमारे सामने, डिस्प्यूट नंबर थ्री की बात करते हैं। एक है डोकलाम इशू, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो डोकलाम इशू मैं आप लोगों को डोकलाम दिखा देता हूँ, प्लेट्यू कहाँ पर देखिए, डोकलाम प्लेट्यू यहाँ पर आ जाता है, भूटान में पड़ता है ये, ठीक है, भूटान में आ जाता है। चीन जो है वो इसके ऊपर कहीं ना कहीं कब्जा करना चाह रही थी। रीज़न ये था, इसके ऊपर कब्जा करके आपको बताता हूँ, यहाँ पर एरिया है, देखिए, हाँ एक तो ये चीज़ ध्यान रखना, ये जो डोकलाम है, ये जो आप ये घाटी सी देखेंगे ना, ये जो घाटी है इसको आ, ये यहाँ पर चुंबी वैली कहते हैं, इसको चुंबी वैली कहते हैं। ये डोकलाम प्लेट्यू हो गया यहाँ पर। ओके, अब एक बार थोड़ी सी सिचुएशन क्लियर कर देता हूँ कि पाकिस्तान का ये चीन कहाँ तक आ गया था और हम इसका विरोध करने के लिए अपनी सेना भी हमने भेज दी थी, हम कहाँ तक आ गए थे। एक्चुअल में ये आप देखेंगे डोकलाम इशू, तो पाकिस्तान ये जो चीन है वो ये कहता है कि हमारा जो एरिया जो है ये शेडेड वाला है, ये ये देखिए ये कि चीन जो कह रहा है ये इतना एरिया जो है यहाँ से लेकर यहाँ तक, यहाँ तक आता है हमारे सामने, ये चीन का कहना है। और वहीं भूटान कहते हैं नहीं भाई ये एरिया यहाँ से लेकर यहाँ तक, ये जो है ये सारा एरिया वो भूटान का है, चीन जो है ऊपर रहेगा और ये ट्राई जंक्शन रहेगा। ये ट्राई जंक्शन जो है वो यानी कि नेपाल, चीन, भारत और भूटान, ये तीनों जो है वो एक पॉइंट पे कहाँ पर मिलते हैं, ये वाली जो चीज़ हो जाती है। लेकिन चीन जो है वो नीचे वाले एरिया को माना कि, कि नहीं भैया मैं तो इसको मानूंगा। तो यहाँ पर आपको देखना है, ये हो गया गिप मोची, एक गिप मोची हो जाता है यहाँ पर, एक होता है बातंगला, एक बातंगला, एक ये यहाँ देखना डोकला हो गया, डोकला, बातंगला, जैलेपला और नाथुला। नाथुला बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको सिल्क रूट कहते हैं। तो चीन जो है वो किसको कंसिडर कर रहा है, इस रेड लाइन को कंसिडर कर रहा है, लेकिन भूटान जो है वो इस पिंक लाइन को कंसिडर कर रहा है और जो ग्रीन लाइन आप देख रहे हो इसके ऊपर कोई डिस्प्यूट नहीं है। ओके, तो ये चीज़ें क्लियर हो जानी चाहिए आपको। अब एक बार जरा हम ये सिल्क रूट यानी ना, नाथुला के बारे में भी जान लेते हैं। तो ये जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जब हम कहेंगे कि आज के टाइम में बहुत टाइम पहले भी जब मुगल जो हुआ करते थे उस वक्त ये सिल्क रूट से, क्योंकि चीन से यहाँ से एंट्री की जाती थी नाथुला, एक नाथुला दर्रा है। दर्रा बोले तो एक पास होता है, दो माउंटेन के बीच में गुजरने की जो जगह होती है उसको पास कहा जाता है, तो नाथुला हो जाता है, नाथुला पास। तो यहाँ से जो है वो चीन का सामान भारत में एंट्री करता था। हाँ, जब डोकलाम इशू हुआ था तब इसको बंद कर दिया गया था, लेकिन बाद में इसे खोल दिया गया है। ओके, तो ये सब चीज़ें मैंने आप लोगों को बता दी कि क्या क्या विवाद हो जाते हैं। तो यहाँ पर डोकलाम इशू हो जाता है, यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश को लेकर वो कहते हैं कि हमारा एरिया आ जाता है, इधर Aksai Chin पे अपना कब्जा करके बैठा है। तो ये सारी चीज़ें जो है वो चीन के साथ कहीं ना कहीं हमारे रिश्तों को ख़राब कर रही हैं। ओके, अब आगे चलते हैं। तो ये हो जाता है हमारे सामने चीन से रिलेटेड जितने भी इशू थे या फिर Boundary रिलेटेड या फिर कहीं की उससे जो विवाद थे। अब बात करते हैं Boundary विद म्यांमार। तो Boundary विद म्यांमार में कौन कौन से स्टेट जो म्यांमार के साथ टच करते हैं एक बार उनको देख लेते हैं। एक है अरुणाचल प्रदेश, एक है नागालैंड, एक है मणिपुर, एक है मिजोरम। और टोटल जो लेंथ इसके सामने बन के आती है वो निकल के आती है 1624 किलोमीटर। ओके, तो यहाँ पर आप देखेंगे तो ये रहा नागालैंड, यहाँ नागालैंड नहीं सॉरी म्यांमार, तो म्यांमार यहाँ से लेकर ये रहा यहाँ पर। ओके, तो अब आप देखेंगे कि एक चीज़ जो यहाँ पर इंपॉर्टेंट आ जाती है कि म्यांमार तो आपने देख लिया कि सर यहाँ पर इसकी जो Boundary है उसको कोई नाम नहीं दिया गया क्या? नहीं, इसमें देखिए कोई नाम नहीं दिया गया। एक्चुअल में जो Boundary जो डिसाइड की गई है, पर्वत वाली एक Boundary डिसाइड की गई है, पर्वतों की एक श्रेणी है, उस श्रेणी से अकॉर्डिंग जो है वो डिसाइड कर दिया गया है कि इस साइड म्यांमार और इस साइड भारत हो जाता है। जैसे कि अरे चल, हाँ ठीक है, हाँ एक बार इसको सारे को रफ कर रहा हूँ। हाँ, जैसे कि यहाँ पर आप देखेंगे ना तो मणिपुर में, मणिपुर में, मणिपुर नहीं, आप यहाँ पर देखेंगे अरुणाचल प्रदेश, तो अरुणाचल प्रदेश में पटकई ब्रूम, पटकई ब्रूम, यहाँ पर पटकई ब्रूम जैसी पहाड़ियाँ आ जाती हैं, पटकई ब्रूम पहाड़ियाँ आ जाती हैं। फिर नीचे चलेंगे नागालैंड में, नागालैंड में नागा हिल आ जाती है। मणिपुर में चलेंगे तो मणिपुर में मणि हिल आ जाती है। और यहाँ पर मिजो में, मिजोरम में चलेंगे तो मिजो हिल आ जाती है। तो इस करके जो है यहाँ पर एक तरीके से जो ये पहाड़ियाँ हैं इनको Boundary बना दिया गया है। ओके, तो ये हो जाते हैं। एक बार यहाँ पर और मैप में अच्छे से समझ लेते हैं। तो ये अरुणाचल प्रदेश है, अरुणाचल प्रदेश के इस एरिया से स्टार्ट हो जाती है, ऊपर की तरफ चीन है यहाँ पर, ठीक है, ये चीन है। तो अरुणाचल प्रदेश जो है वो चीन और म्यांमार और यहाँ पर भूटान, इनके साथ जो है वो सीमा साझा कर रहा होता है। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, आपको ये चीज़ें ध्यान रखनी है। ओके, तो ये आसाम हो जाता है, ये आसाम है। अब आगे चलते हैं। अब देखिए इसके साथ प्रॉब्लम क्या क्या है वो चीज़ें समझ लेते हैं। देखिए 1947 में आपको पता है ब्रिटिश इंडिया एम्पायर हुआ करता था ये, और इसका पहले जो नाम हुआ करता था म्यांमार को, इसको बर्मा कहा जाता था। 1937 में ये अलग हुआ था, 1937 में ये अलग हुआ था भारत से, इसको बर्मा कहा जाता था। म्यांमार इसका नाम बाद में आया है। आप अगर इसका मैप देखेंगे तो ये रहा म्यांमार। तो यहाँ पर म्यांमार देखेंगे ना तो यहाँ पर आपको एक नदी नजर आएगी, इरावती नजर। जो ये इरावती नजर है वो इसको लाइफ लाइन कहा जाता है, इसको म्यांमार की, म्यांमार की लाइन, लाइफ लाइन किसको कहा जाता है? इरावती नदी को। ओके, और यहाँ पर इरावती नजर के नदी के बाद आपको ये रंगून रंगून इलाका नजर आएगा। तो रंगून इलाका क्यों इंपॉर्टेंट हो जाता है? वो इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि यहाँ पर जो है वो जफर की कब्र हो जाती है यहाँ पर। ओके, एग्जाम में पूछे जाते हैं कि इरावती नदर नदी जो है वो किसकी लाइफलाइन है और रंगून कहाँ पर पड़ता है, रंगून में क्या है, रंगून में जफर की कब्र है, तो ये सारी चीज़ें, कब वो अलग हुआ था, किस पहले क्या नाम हुआ करता था, ये सारे एग्जाम में आए हुए हैं। अब इससे रिलेटेड और क्या क्या चीज़ें हो जाती हैं, आ, भारत के साथ म्यांमार का इशू क्या है? देखिए भारत का म्यांमार के साथ इशू ये है कि आपने जितने भी ये जो सेवन सिस्टर इस साइड देखे हैं ना, तो मैं आपको अगर एक बार दिखाना चाहूँ तो एक मिनट रुकिए। हाँ, ये आप अगर आप देखें तो ये अरुणाचल प्रदेश में, यहाँ पर आप देखें नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, त्रिपुरा भी एक तरीके से, बट यहाँ पर इन एरिया में जो है वो काफ़ी ज़्यादा अशांति रहती है। यहाँ पर आप देखते हो कि भारत सरकार इनके साथ बैठी रहती है वार्तालाप करने के लिए कि आइए आप, क्योंकि यहाँ पर जो विद्रोही हैं ये कभी-कभी अपने लिए अलग स्टेट की, अलग देश की भी मांग कर रहे होते हैं, तो एक तरीके से इनके लिए कहीं ना कहीं हेल्प मिलती है म्यांमार से भी और ऊपर चीन से भी, और कहीं ना कहीं पाकिस्तान के आईएसआई भी इसको सपोर्ट कर रहे होते हैं। तो ये जो चीज़ें हैं हमारे सामने प्रॉब्लम बनी हुई हैं। ओके, तो यहाँ क्या है, ये जो एरिया है भारत और म्यांमार के बीच में वो इतना ज़्यादा डेंस है, इतना ज़्यादा डेंस का मतलब है आ, पेड़ पौधे बहुत ज़्यादा है वहाँ पर, और एक अनडेवलप जो है वो कह सकते हैं कि एरिया है यहाँ पर सिक्योरिटी के तौर पर। तो यहाँ पर जो खतरा जो बना रहता है, ड्रग्स का खतरा बना रहता है। तो म्यांमार एक तरीके से ड्रग्स जो हमारे सामने प्रॉब्लम आती है, ड्रग प्रॉब्लम आ जाती है, यहाँ से टेरर प्रॉब्लम आ जाती है। क्लियर यहाँ पर एक तो ये प्रॉब्लम क्रिएट होती है इसके साथ। दूसरी जो प्रॉब्लम हमारे सामने इसके साथ क्रिएट होती है वो एक दीपू पास करके है, दीपू दर्रा पास। फिर से बता देता हूँ, दो माउंटेन होते हैं, एक ये माउंटेन हो जाता है, एक ये माउंटेन हो जाता है। तो इस माउंटेन में से ये जो जगह निकलने के लिए हो जाती है तो इसको पास कहा जाता है। तो दीपू पास जो वो अरुणाचल प्रदेश में पड़ता है, भारत और म्यांमार के बीच में विवादित है। दीपू पास कहाँ है मैं आप लोगों को ये बता देता हूँ। देखिए यहाँ पर आप देखेंगे तो ये दीपू पास हो जाता है। तो दीपू पास जो है वो म्यांमार कहता है कि ये हमारे अंडर है, हमारे अंदर आता है, ये हमारा क्षेत्राधिकार है इसके ऊपर। और इधर भारत हम कह रहे हैं कि भैया ये तो हमारा है, ये तो हम देंगे नहीं। तो ये यहाँ पर एक विवाद पे चला हुआ है। ऊपर चीन कह रहा है कि अरुणाचल प्रदेश ही उसका है, इधर म्यांमार कह रहा है कि दीपू हमारा है, सभी ले जाओ। हैं, बहुत सही बेटा। अब आगे चलते हैं। तो ये हो गया हमारे सामने म्यांमार से रिलेटेड जितने भी इशू थे। अब एक बार Boundary की बात कर लेते हैं बांग्लादेश के साथ। तो बांग्लादेश की बात करें तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं कि कौन कौन से स्टेट जो है वो बांग्लादेश के साथ टच कर रहे होते हैं भारत के। तो एक वेस्ट बंगाल, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम। एग्जाम टोटल लेंथ कितनी है इसकी, तो लेंथ हो जाती है चार हज़ार एक सौ छप्पन किलोमीटर। भारत सबसे ज़्यादा किसके साथ सीमा साझा कर रहा होता है, तो वो जो है वो बांग्लादेश हो जाता है। क्लियर यहाँ पे। अब यहाँ पर आप देखेंगे ना तो चार हज़ार एक सौ छप्पन आ जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैप में भी आप देख सकते हैं कि वेस्ट बंगाल हो जाता है, इधर असम हो जाता है, इधर मेघालय हो जाता है, इधर त्रिपुरा हो जाता है। तो ये जो राज्य हैं वो बांग्लादेश के साथ टच कर रहे होते हैं। पूछा जाता है कि कितने राज्य हैं बांग्लादेश के साथ टच करते हैं, भारत सबसे ज़्यादा सीमा साझा किस देश के साथ करता है, ये भी पूछा जाता है। ओके, तो इस चीज़ को ध्यान रखना है। अब यहाँ पर आगे चलते हैं। आ, ये हो गया बांग्लादेश। आपको मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था ना, तो एक सांगपो नदी आती है, सांगपो नदी दिहांग, यानी यहाँ पर दिहांग क्षेत्र है, यहाँ पर दिहांग क्षेत्र के नाम पे दिहांग नदी पड़ा हुआ है, ब्रह्मपुत्र का नदी का नाम। तो यहाँ पर एंट्री करती है सांगपो, तो इसको दिहांग नदी कहते हैं। जब ये असम आ जाती है तो इसको क्या कहते हैं, यहाँ पर हम इसको ब्रह्मपुत्र कहते हैं। यहाँ पर माजुली द्वीप है, दुनिया का सबसे बड़ा तैरता हुआ आइलैंड है यहाँ पर। ओके, तो ये जब माजुली यहाँ से असम में आती है तो इसको ब्रह्मपुत्र कहते हैं। और यहाँ पर जब एंट्री करती है, एंट्री करती है कहाँ से एंट्री कर रही होती है कि क्या इसमें बांग्लादेश के अंदर, तो इस नदी को कहा जाता है जमुना कहा जाता है। देखिए ये रहा, इसमें इसको जमुना कहा जाता है। और उधर से पश्चिम बंगाल से जब एंट्री करती है गंगा तो इसको पद्मा कहा जाता है, तो इसको पद्मा कहा जाता है। और जब ये दोनों नदी मिलती हैं तो इसको मेघना कहा जाता है। और ये जहाँ पर गिरती हैं वहाँ पर mouth of the Ganga, mouth of Ganga कहा जाता है। देखिए जहाँ नदी समुद्र में गिरी उसे माउथ ऑफ माउथ ऑफ कहा जाता है। देखना माउथ कहते हैं उसको, नदी का माउथ कहते हैं। और यहाँ पर दुनिया का सबसे बड़ा डेल्टा बना बनाया जाता है इस नदी के द्वारा। डेल्टा क्या होता है कि डेल्टा वो होता है कि नदी अपने साथ मिट्टी बहा कर लाई और इधर उधर उसने बिखेर दी, ये जो बन के आया है यहाँ पर इसको डेल्टा कहा जाता है। ओके, तो ये चीज़ें हो गई हमारे सामने। तो यह आई होप सो आप लोगों को चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अब आगे चलते हैं, इससे रिलेटेड बातें कर लेते हैं कि बांग्लादेश के साथ हमारे कौन कौन से डिस्प्यूट निकल के आते हैं। तो नंबर वन पे जो डिस्प्यूट हमारे सामने इसके सामने है तीस्ता नदी। तीस्ता नदी कहाँ से निकलती है, फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये चीज़ देख लेते हैं। सिक्किम में, सिक्किम से जेमू ग्लेशियर से निकलती है, सिक्किम से जेमू ग्लेशियर से निकलती है तीस्ता नदी। अभी एग्जाम इसमें मैप में भी आपको दिखाएंगे। ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है। तो यहाँ पर देखिए ये रहा सिक्किम, सिक्किम के जेमू ग्लेशियर, जेमू ग्लेशियर से ये निकल रही होती है और ये बांग्लादेश में, बांग्लादेश में जाके साथ इसके साथ मिल जाती है, ब्रह्मपुत्र नदी में जाके मिल जाती है। बांग्लादेश की सबसे बड़ी, चौथी सबसे बड़ी नदी है जिसका काम सिंचाई में ये यूज़ करता है यहाँ पर। ओके, तो इसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब क्या हुआ, इसको लेकर विवाद क्या है, विवाद ये है कि उन्नीस सौ तिरासी में विभाजन हुआ इस नदी का, इस नदी का नहीं, इस नदी के पानी का विभाजन हुआ। विभाजन ऐसे हुआ कि इसको 39, 36, 25 इस परसेंट के शेयर में बांट दिया गया इस नदी के पानी को। 39% जो है वो भारत को दिया गया और 36% हिस्सा जो है पानी का वो बांग्लादेश को दिया गया और 25% जो है वो नदी में रहने दिया गया। मतलब कि सारा पानी थोड़ा ख़त्म करना भैया, थोड़ा पानी तो नदी में रहने दो, तो ये बात हुई। लेकिन बांग्लादेश इससे कभी खुश हुआ नहीं, वो कहता है कि हमें तो और पानी चाहिए। ऑब्वियसली किसी को जितना भी दे दो वो उससे कभी खुश होगा भी नहीं, उसको हमेशा और ज़्यादा डिज़ायर की होगी। लेकिन तीस्ता जो नदी है वो हमेशा एक तरीके से कारण बनी रही है हमारे यहाँ पर भी, क्योंकि यहाँ पर हमने बहुत सारे मल्टी प्रोजेक्ट स्टार्ट कर रखे हैं, डैम बना रखे हैं, कनल बना रखे हैं। तो ये हमारी बिजली की आपूर्ति, पीने की आपूर्ति, सिंचाई की आपूर्ति, बहुत ज़्यादा ये आपूर्ति पूरी करता है भारत की। तो एक तरीके से चीफ मिनिस्टर हैं जो बंगाल के ममता बनर्जी, उन्होंने काफ़ी टाइम इस ये बात करनी चाहिए बांग्लादेश से इस तीस्ता नदी से, तीस्ता नदी के ऊपर। लेकिन बाद में इसे मुकर जाती है कि मुझे नहीं करनी और मुझे पानी आपको नहीं देना है। देखिए स्टार्टिंग में तो 1993 में आपके सामने जो फिगर लगा रखा है ये था, लेकिन बांग्लादेश बोला कि हमें 50% पानी चाहिए। हाँ भैया, भारत बोलता है कि तुम्हें 50 चाहिए, मुझे 55 चाहिए। फिर तो ये सब चीज़ें देखिए है तो टोटल 100 ही, भारत बोल रहा है मुझे पचपन पचपन चाहिए, बांग्लादेश बोल रहा है मुझे 50 चाहिए, 105 आ जाता है। भैया 5 कौन घर से डाल के जाएगा अपने, तो ये वाली बातें हैं, तो इसके ऊपर डिस्प्यूट चल रहा है। लेकिन बाद में हुआ कि 42% जो है वो मिल जाएगा किसको, भारत को, लेकिन 37.5% मिलेगा बांग्लादेश को। लेकिन ये जो बात होनी थी इस पर साइन हो नहीं पाए कभी भी, 2011 से ये अटका हुआ है यहाँ पर। और ममता बनर्जी जो है वो इसको होने नहीं देना चाहती, क्योंकि ये चाहती हैं कि इनका पानी जो ये तीस्ता नदी का पानी वो भारत में ही रहे, यानी बांग्लादेश को मिलता रहे। अब एक चीज़ जो बड़ी आती है कि क्या एक चीफ मिनिस्टर किसी दूसरे देश के साथ इंटरनेशनल मामले में ऐसा बोल सकती है? देखिए जो पानी जो है वो स्टेट का इशू है, ध्यान रखना, जो वाटर जो है वो स्टेट का इशू है, और स्टेट के इशू पे यानी आपको पता है तीन अनुसूचियां हैं, केंद्र सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। केंद्र सूची और समवर्ती सूची ये दोनों पे अधिकार जो एक तरीके से कहीं जो इनकी पावर चलती है वो केंद्र सरकार की चलती है, लेकिन राज्य सूची के अंदर जो भी विषय आते हैं उस विषय में सिर्फ और सिर्फ राज्य सरकार ही कानून बना सकती है और उसके ऊपर केंद्र सरकार इंटरफेयर नहीं कर सकती। हाँ वो अलग रीजन है कि कुछ कारणों से केंद्र सरकार उसके अंदर इंटरफेयर कर सकती है, लेकिन वो एक पॉलिटिकल इशू हो जाता है, उसको हम वहाँ कभी कवर करेंगे। तो ये आ जाता है आपके सामने तीस्ता नदी रिवर का डिस्प्यूट, जिसको लेकर बांग्लादेश कह रहा है कि हमें ज़्यादा चाहिए, लेकिन अभी भी कुछ हुआ नहीं है। तो आपको फिगर ध्यान रखना है, नाइनटीन नाइनटी एटी, 1983 में जो एग्रीमेंट हुआ था किन दो देशों के बीच में हुआ था पानी को लेकर, ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। अब आगे चलते हैं, डिस्प्यूट नंबर 2 में चलते हैं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तीन बीघा कॉरिडोर। देखिए तीन बीघा कॉरिडोर क्या है, आपको पता है कि जब भारत आज़ाद होने वाला था या फिर आज़ाद होने से पहले भी अगर मैं बात करूं आपके सामने, थोड़ा बहुत इतिहास अगर मैं आपको बताऊं बांग्लादेश का, तो देखिए क्या हुआ था 1947 में जब भारत आज़ाद हुआ तो उससे पहले 1905 में 1905 में आपको पता है कि बंगाल का विभाजन कर दिया गया था, क्योंकि अठारह सौ सत्तावन की जब क्रांति हुई थी तो सबसे ज़्यादा क्रांति जब अंग्रेज़ों को पता चला ये क्रांति हुई कहाँ से, तो अंग्रेज़ों ने पाया कि जो क्रांति वो बंगाल के एरिया से जो लोग निकल के आए हैं ये ज़्यादा इतने ज़्यादा समझदार हैं कि इनकी वजह से क्रांति हुई है। तो 1905 में बंगाल का विभाजन कर दिया जाता है। तो बंगाल का जब विभाजन कर दिया जाता है जिसमें ये एक बंगाल बना दिया जाता है। अब यहाँ पर जब ये बंगाल बनता है तो 1900 जब देश आज़ाद होता है 1947 में, 1947 के अंदर इसको ईस्ट, ईस्ट पाकिस्तान का दर्जा दे दिया जाता है, क्योंकि ऑब्वियसली मुस्लिम बहुसंख्य था तो, और वो भी जो देश पाकिस्तान था वो मुस्लिम के आधार पर यानी धर्म के आधार पर ही अलग हुआ था, धर्म के आधार पर ही बना था। तो यहाँ पर वो पाकिस्तान यानी जो इस साइड पड़ता है, इस साइड जो पाकिस्तान पड़ता है और ये जो पाकिस्तान है, इन दोनों, इन दोनों को क्या कहा, ये पाकिस्तान है, लेकिन ये ईस्ट पाकिस्तान है। 1971 में आया, 1971 में आया आ, यहाँ पर जो एक नेता हुए रहजुमीन, रहजुमीन शायद मुझे उनका नाम नहीं आ रहा, अ, अ, शायद नाम याद आएगा तो मैं आपको बता दूंगा, वो अभी स्लिप कर रहा है माइंड से, महजूबीन आई थिंक मैं उनका नाम गलत प्रोनाउंसिएट कर रहा हूँ। चलिए, तो यहाँ पर एक जो नेता हुए थे, यहाँ के बांग्लादेश के राष्ट्रपति का दर्जा मिला हुआ है उनको, राष्ट्रपति कहते हैं बांग्लादेश का। अ, तो यहाँ पर क्या हुए, अ, इन्होंने कहा कि हम तो, हमारी कोई सुनता ही नहीं है भाई, हमारे एरिया से अगर कोई प्रधानमंत्री, क्योंकि यहाँ पर सीटें ज़्यादा थी और एक सीट को यहाँ पर पावर इतनी मिल गई थी कि उस उनको जो गवर्नमेंट बनानी थी, लेकिन ये जो पाकिस्तान था इन्होंने मना कर दिया कि आप गवर्नमेंट नहीं बना सकते। तो इससे परेशान होकर यहाँ पर एक तरीके से क्रांति या बगावत शुरू हो गई थी, कहते कि हम अलग देश लेंगे। तो उन्नीस सौ इकहत्तर में अलग देश बना था, भारत ने भी इसकी मदद की थी। तो उन्नीस सौ इकहत्तर के बाद ये बांग्लादेश बन गए। तो आई होप सो आप लोगों को ये थोड़ी बहुत हिस्ट्री समझ में आ गई होगी बांग्लादेश की। अब ये हो जाता है बांग्लादेश यहाँ पर। तो जब ये उन्नीस सौ इकहत्तर में बना था तो कुछ एरिया जो है वो एक तरीके से समझो ये इंडिया है, और यहाँ पर जो अंगरपोटा, दहाग्राम अंगरपोटा, ये जो, ये जो आप एरिया देखेंगे ना, जो एरिया देखेंगे ये आता तो एक तरीके से भारत के अंदर ही है, लेकिन अधिकार किसका है, पाकिस्तान, इसका बांग्लादेश का। देखिए अगर आप ये तीस्ता नदी रिवर देखेंगे ना, तीस्ता नदी रिवर के किनारे पड़ते हैं दहाग्राम और अंगरपोटा। तो ये दहाग्राम अंगरपोटा जो है वो आता तो किसके अंडर है, आ, मतलब कि किसका अधिकार है, बांग्लादेश का, लेकिन आ, किसकी लोकेशन में आ गया, भारत की लोकेशन में आ गया। तो एक एग्रीमेंट हो जाता है इसके ऊपर। देखिए ये एक इनक्लेव कहते हैं इनको, इनक्लेव एक ऐसा स्थान होता है जो, जो किसी दूसरे देश से घिरा हो, ठीक है। तो उन्नीस सौ चौहत्तर में एक एग्रीमेंट होता है, एग्रीमेंट होता है उन्नीस सौ चौहत्तर में, तो भारत और बांग्लादेश के बीच में एग्रीमेंट क्या करते हैं, एक मिनट, ओके। तो जो एग्रीमेंट किया जाता है उन्नीस सौ चौहत्तर में बांग्लादेश और भारत के बीच में, तो इसमें ये कहा जाता है कि एक बेरूबाड़ी जो एरिया है, बेरूबाड़ी जो एरिया है, बेरूबाड़ी जो एरिया जो वो बांग्ला बांग्लादेश के पास था। देखिए बेरूबारी, बेरूबारी जो एरिया है, बेरूबारी जो एरिया है वो बांग्लादेश के पास था, अधिकार क्षेत्र में था, लेकिन यानी कि इसकी लोकेशन में आता था, और ये था भारत का। तो ये था भारत का, तो यहाँ पर जो एक तरीके से कहा गया, यहाँ पर ये कहा गया कि आप ये हमें दे दीजिए और हम आपको दहाग्राम अंगरपोटा दे देंगे। तो ये जो है अदला बदली की गई, अदला बदली की बात की गई थी, लेकिन अदला बदली में ये बेरूबारी तो दे दिया गया था भारत को, लेकिन अंगरपोटा जो है वो दिया नहीं गया इसको, क्या कहते हैं, बांग्लादेश को। तो इसलिए बांग्लादेश की वहाँ पर विरोध होने लगे थे बांग्लादेश ने, और बांग्लादेश ने सरकार ने कह दिया था कि आपने जो किया वो सही नहीं किया, आपने बात की थी कि हम आपको बेरूबारी देंगे और आप दहाग्राम अंगरपोटा हमको देंगे, लेकिन भारत सरकार कुछ पॉलिटिकल रीजन से ये वाला एरिया इनको दे नहीं पाई। तब एक एग्रीमेंट होता है, वो तीन बीघा एग्रीमेंट किया जाता है। तीन बीघा एग्रीमेंट क्या किया जाता है कि एक जो एरिया यहाँ से पास करने के लिए, एक जो एरिया है तो इनको दे दिया जाता है बांग्लादेश को, ताकि आप यहाँ से जा सकते हैं और अपने एरिया को कवर कर सकते हैं, लेकिन हम देंगे नहीं यहाँ पर। तो एक लीज पे ये जो ज़मीन है एक तरीके से लीज पे दे दी गई थी, ओके। तो ये हो जाता है तीन बीघा कॉरिडोर। उम्मीद करता हूँ ये चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। तो डिस्प्यूट नंबर थ्री पे चलते हैं। तो डिस्प्यूट नंबर थ्री में आ जाता है सुंदरबन का डेल्टा।
सुंदरबन का डेल्टा किससे बनता है, तो एक चीज़ ये बता देता हूँ। तो जो ऊपर से जो नदी आ रही होती है ना, कौन सी, ब्रह्मपुत्र। जब ब्रह्मपुत्र बांग्लादेश में एंट्री करती है तो उसको जमुना कहा जाता है, और जब गंगा जो बांग्लादेश में एंट्री करती है तो उसको पद्मा कहा जाता है। पद्मा और जमुना दोनों मिलकर किस नदी को, किस उस नदी को क्या कहते हैं, मेघना कहते हैं। और मेघना जो जहाँ पर गिरती है तो वहाँ पर सुंदरबन का डेल्टा बनता है। दुनिया का सबसे बड़ा डेल्टा बनता है यहाँ पर। Clear, largest delta of the world. अब यहाँ पर क्या है, इस डेल्टा में क्या पाए जाते हैं, या फिर यहाँ पर पाए जाते हैं ज्वारीय वन, मैंग्रोव फॉरेस्ट। यहाँ पर इसकी लकड़ी इतनी ज़बरदस्त होती है कि इस लकड़ी का इस्तेमाल किया जाता है नाव बनाने में, ठीक है। तो ये एक डिस्प्यूटेड एरिया है। तो ये हो जाता है हमारे सामने सुंदरबन का डेल्टा, ठीक है। ट्वेंटी सेवन्थ रामेसर वेटलैंड है ये हमारे देश के अंदर, ठीक है। वेटलैंड क्या होता है, वेटलैंड एक तरीके से कन, मतलब कि रामेसर क्या है, रामेसर एक कन्वेंशन है। नाइनटीन सेवेंटी वन के अंदर ईरान में रामेसर की रामेसर की एक जगह पर, मतलब ईरान में एक शहर है रामेसर, वहाँ पर उन्नीस सौ इकहत्तर में एक सम्मेलन होता है जिसमें वेटलैंड को बचाने की बात की जाती है, इसको कंजर्व करने की बात की जाती है। वेटलैंड का मतलब होता है एक दलदली इलाका, ठीक है, एक दलदली इलाका जो बहुत ज़्यादा इको मतलब इकोसिस्टम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पशु पक्षियों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो वहाँ पर कहा गया कि आपको जो वेटलैंड है वो बचाना होगा। इसके बचाने के लिए कन्वेंशन होता है नाइनटीन सेवेंटी वन में, जो लागू हो जाता है नाइनटीन सेवेंटी फाइव में। तो रामेश्वर कहाँ पर है? रामेश्वर ईरान के अंदर है। ईरान की एक जगह है, ईरान में एक शहर है रामेश्वर। तो वहाँ पर जब ये सम्मेलन होता है इसलिए रामेश्वर वेटलैंड का नाम आता है। तो ये जो सुंदरबन का जो डेल्टा है वो ट्वेंटी सेवन्थ रामेश्वर वेटलैंड है। ओके, और रामेश्वर भारत के अंदर कौन कौन सी साइट्स हैं वो आपके सामने यहाँ पर रखी भी गई हैं। भारत में पहले रामेश्वर साइट कौन थी? तो चिल्का लेक हो जाती है यहाँ पर। ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। अब आगे चलते हैं। तो ये हमारे सामने हमने चीज़ों को ख़त्म कर लिया है बांग्लादेश के साथ। अब बात करते हैं श्रीलंका के साथ। तो श्रीलंका अगर आप देखें तो नीचे की तरफ आ जाता है, नीचे की तरफ बोले तो एक बॉर्डर Boundary बनाता है भारत के साथ। तो यहाँ पर आप देखिए ओल्ड नेम इसका सिलोन है, सिलोन, ठीक है, सिलोन। ये एक इसकी शेप जो है आप देखेंगे ना तो एक नारियल के तरीके की जो शेप है, नारियल के तरीके की एक शेप है। यहाँ पर एक आप एरिया देख रहे होंगे जाफना, जाफना जो है L T T E, लिट्टे, लिट्टे के नाम से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लिट्टे एक वो ऑर्गेनाइजेशन है जिसने राजीव गांधी का असैसिनेट कर दिया था, राजीव गांधी जी को असैसिनेट कर दिया था। तो लिट्टे यहाँ से आपको ध्यान रखना है। फिर यहाँ पर आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, ये जो एरिया है मैं आप लोगों को यहाँ पर बताने वाला हूँ ये क्या है। ओके, तो देखिए भारत और श्रीलंका के बीच का जो एरिया है एक तरीके से किस तरीके से अलग हुआ है, एक बे ऑफ मन्नार है यानी मन्नार की खाड़ी, और एक पाक जल स्टेट है, पाक जल संधि है। देखिए ये होगी पाक, पाक स्टेट, एक होती है gulf of, gulf of Mannar. Strait किसको कहते हैं, जैसे मैंने अपनी पिछली वीडियो में बताया था कि ये एक एरिया है, ये एक एरिया है, और यहाँ पर ये जो एरिया है, ये जो एरिया है इसको हम स्ट्रेट कहेंगे कि दो स्थल को जोड़ने वाले जल को क्या कहा जाता है, दो बड़े बड़े स्थल को जोड़ने वाले पानी को क्या कहा जाता है, स्ट्रेट कहा जाता है। उम्मीद करता हूँ ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अब आगे चलते हैं, अब देखते हैं Boundary ऑफ श्रीलंका के साथ हमारे साथ क्या क्या विवाद हो जाते हैं।
अब यहाँ पर आपने देखा ना ये वाला जो एरिया है इसको कवर करवा देता हूँ। देखिए यहाँ पर जो है आपको एक धनुषकोडी और एक तलाई मन्नार, ये दो चीज़ें देखने को मिलेंगी। और ये जो है वो राम सेतु, यहाँ पर आपको यहाँ पर ही जो है वो एक तरीके से एडम्स ब्रिज यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर प्रॉब्लम ये रहती है इन दोनों देशों के बीच में कि यहाँ भारत को मिला हुआ, देखिए किसी भी देश को two hundred, two hundred nautical mile, nautical mile NM, ये इतना एरिया दिया होता है, ठीक है, इतना एरिया दिया होता है, one point eight seven, one point, one point eight seven kilometre होता है एक नोटिकल माइल के अंदर। तो मल्टीप्लाई कर लेना, 1.87 किलोमीटर होता है एक नोटिकल माइल के अंदर। तो आप देख लेना कितना एरिया जो आ जाता है। ये क्या है मैं समझाता हूँ। देखिए कोई भी जो देश होता है ना, कोई भी जो देश होता है वो कहा जाता है कि आप ना दो सौ नोटिकल, दो सौ नोटिकल एरिया, दो सौ नोटिकल, दो सौ नोटिकल माइल तक का आपके पास एरिया रहेगा उस पानी का। मतलब कि इस पानी में जो भी आपको मिलेगा, जो भी खनिज पदार्थ आपको मिलेंगे, जो भी तेल मिलेगा वो आपका होगा, यानी वो भारत का होगा। यहाँ पर आप मछली आसानी से पकड़ सकते हैं, ठीक है। तो श्रीलंका के पास भी ऐसे ही है कि भाई श्रीलंका के पास भी 200 नॉटिकल माइल दिया हुआ है, लेकिन कभी-कभी क्या होता है भारत के भी मछुआरे इस एरिया में आ जाते हैं, श्रीलंका के मछुआरे भी इस एरिया में आ जाते हैं, जिससे क्या है कि दोनों ही देशों के बीच में जो नॉटिकल माइल वाला जो पंगा है ये हमेशा चलता रहता है। कभी भारत जो है वो श्रीलंका के मछुआरों को पकड़ लेते हैं, कभी श्रीलंका जो है भारत के मछुआरों को पकड़ लेते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा एक मछली की प्रॉब्लम आती है। श्रीलंका हमेशा इसके ऊपर इल्ज़ाम लगाता है, मतलब भारत के ऊपर इल्ज़ाम लगाता है कि भारत के जो मछुआरे हैं हमारे एरिया की मछलियाँ पकड़े लेके जाते हैं और जिससे हमारे बहु-, हमें बहुत ज़्यादा नुकसान होता है श्रीलंका को। ये श्रीलंका का कहना है। अब आपके सामने एक सवाल ही उठता है कि क्या मछली पकड़ने से इतना ज़्यादा नुकसान हो सकता है? अगर आप उत्तर भारत में देखते हो तो आप यहाँ पर देखेंगे तो गेहूं, चावल, ये फसलें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन आप दक्षिण भारत में चलें तो यहाँ पर मछली, ये जो जितने भी राज्य हैं जो समुद्र के साथ तटीय रेखा बनाते हैं, यहाँ पर मछली एक जो फिशिंग, फिशिंग है वो बहुत इंपॉर्टेंट, एक बहुत क्रिटिकल इशू है यहाँ पर लोगों के लिए, जीवन लिवलीहुड है ये एक तरीके का। तो ये ऑब्वियसली इनके लिए हो जाता है, जैसे उत्तर प्रदेश के लिए गेहूँ चावल है, यहाँ के लिए भी मछली हो जाता है यहाँ। क्लियर हो? अब आगे चलते हैं Boundary with मालदीव। मालदीव के बारे में बात कर लेते हैं। मालदीव के साथ हमारी जो लोकेशन है वो अरेबियन सी में पड़ती है। तो ये देखिए ये रहा भारत और यहाँ पर अरेबियन सी ये रहा, और यहाँ पर आ जाता है माले, मालदीव, ठीक है, इसकी राजधानी माले हो जाती है। अब ये आता है मालदीव। अब यहाँ थोड़ा सा समझ लेते हैं कि भारत इसके साथ कौन सी Boundary से अलग होता है। देखिए मिनिकोय ये जो आइलैंड हो जाते हैं ना, ये जो आइलैंड है वो जो है वो लक्षद्वीप के हैं, ठीक है, लक्षद्वीप के आइलैंड है। तो लक्षद्वीप जो है यहाँ पर आ, मिनी मालदीव, मिनिकोय और मालदीव कैसे अलग होते हैं? 8 डिग्री चैनल, चैनल और स्टेट दोनों ही एक हैं, दो, चैनल और स्टेट दोनों ही एक है। कभी कभी बच्चों को समझ नहीं आया सर ये चैनल क्या होता है। देखिए स्टेट छोटी जगह को कहते हैं और चैनल जो है वो बड़े जगह को कहे जाते हैं।
मतलब वही अगर यहाँ एक धरती है, ये एक धरती होगी, इन दोनों के एरिया मतलब इनको कैसे कनेक्ट किया गया पानी के द्वारा, तो ये स्ट्रेट होगी। लेकिन यहीं अगर थोड़ा सा ज़्यादा करते हैं तो इसको चैनल कह देंगे, बस बात खत्म। तो चैनल और स्ट्रेट दोनों ही हो जाते हैं। तो पूछा जाता है कि मालदीव और भारत कौन से चैनल के द्वारा अलग होते हैं, तो एट डिग्री चैनल होते हैं। तो ऊपर मिनिकॉय आइलैंड भी हो सकता है, क्लियर। वो भारत का ही है, वो भारत का किसमें आता है, लक्षद्वीप के अंदर आ जाता है, क्लियर। तो इससे रिलेटेड थोड़ा बहुत Boundary के बारे में बात करें तो यहाँ पर देख लीजिए, मालदीव हो जाता है, मालदीव की राजधानी माले हो जाता है। और माले के बारे में यानी मालदीव की बात करें तो ये जो आइलैंड है वो कोरल यानी प्रवाल द्वीपों से बना हुआ है, प्रवाल द्वीपों से बना हुआ है। अब ये क्या होते हैं, देखिए प्रवाल द्वीप जो है वो एक तरीके से कहें तो इस तरीके के आप रंग बिरंगे से देखेंगे ना, ये होते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर जो एक एक्वेटिक, एक जलीय जीव है जो जुजेंथिलाई शैवाल से बना हुआ होता है। जुजेंथिलाई शैवाल क्या होते हैं, ये क्या करते हैं, कोराल को कोरल को सिक्सटी परसेंट, सिक्सटी परसेंट खाना प्रोवाइड करते हैं। ये कोराल को कोरल को क्या करते हैं, सिक्सटी परसेंट खाना प्रोवाइड करते हैं और साथ ही साथ इसको कलर प्रोवाइड करते हैं। सिक्सटी परसेंट फूड, सच्ची सॉरी, सिक्सटी परसेंट फूड प्रोवाइड करते हैं, सिक्सटी परसेंट फूड प्रोवाइड करते हैं और प्लस कलर प्रोवाइड करते हैं। ये जो आप रंग बिरंगे कलर देख रहे हैं ना, वो इस जुजेंथिलाई के कारण हुआ है, जुजेंथिलाई के कारण हुआ है इन कोरल का कलर। अब क्या हो रहा है कि आने वाले टाइम में जैसे जैसे आपको पता है कि ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है, ग्लोबल वार्मिंग बढ़े तो टेम्परेचर बढ़ रहा है, टेम्परेचर बढ़ रहा है तो यहाँ पर समुद्र में भी तो टेम्परेचर बढ़ेगा, समुद्र में जब टेम्परेचर बढ़ रहा है तो जुजेंथलाई जो है वो खत्म हो रहे हैं। जब ये जुजेंथलाई जब खत्म हो रहे हैं तो ऑब्वियसली खाना भी खत्म होगा इनका, कोरल का। जब कोरल का जब खाना खत्म होगा, इनका कलर खत्म होगा, तो कोरल जो है वो कोरल ब्लीचिंग हो रही है। कोरल ब्लीचिंग का मतलब हो जाता है यहाँ पर कोरल का कलर खत्म हो रहा है, इनको ये एक तरीके से कोरल, कोरल जो है वो सफ़ेद रंग के हो रहे हैं, तो कोरल ब्लीचिंग कहते हैं उसको, ठीक है, कोरल ब्लीचिंग कहते हैं। तो कोरल कहीं ना कहीं खत्म हो रहे हैं यहाँ पर। अब सवाल उठता है कि सर कोरल खत्म होने से क्या होता है, तो कोरल खत्म होने का मतलब ये होता है कि देखिए कैंसर की जो भी दवाइयाँ होती हैं ना वो बहुत ज़्यादा एक बड़ी मात्रा में कोरल से ही प्राप्त की जाती हैं और ये एक टूरिस्ट एरिया होता है कोरल से। तो अगर ये चीज़ें खत्म होती हैं तो कैंसर की दवाई ऑब्वियसली इस पर प्रभाव डलेगा पड़ेगा कि वहाँ पर दवाइयाँ नहीं बन पाएंगी, तो ये एक प्रॉब्लम आ जाती है इसके साथ। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये चीज़ें समझ में आई होंगी कि कोरल आइलैंड किसको कहते हैं, एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म है जो जुजेंथलाई से मिलकर बना होता है। तो ये सारी जो चीज़ें हैं वो आप लोगों को पीडीएफ के तौर पे आपको मिल जाएंगी। उम्मीद करता हूँ ये सारा सेशन आपको समझ में आ गया होगा। मैंने कोशिश की आप लोगों को विद मैप से समझाने की। अगली वीडियो के अंदर हम आ, करने वाले हैं माउंटेन या फिर प्लेन, प्लेट्यू, इन सब के बारे में जानेंगे। हम भारत के पहले, सबसे पहले हम भारत के विषय में सारी चीज़ों को कवर करेंगे, हिमालय माउंटेन के बारे में कवर करेंगे, कैसे कैसे उसको डिस्ट्रीब्यूट किया गया है, कैसे कैसे वो इंपॉर्टेंट है, तो सारी चीज़ें हम वो देखने वाले हैं।
और फिर इसके बाद धीरे धीरे आगे चलते चलेंगे, World Geography हम कवर भी कर लेंगे आने वाले टाइम में। तो अगर ये समझ में आया है तो मुझे कैसे समझा सकते हैं, वहीं ऐसे समझा सकते हैं कि आप लाइक कर लीजिए वीडियो को, जिससे मुझे यकीन होगा कि आप लोगों को ये चैप्टर समझ में आया होगा। सब्सक्राइब करेंगे तो मुझे और ज़्यादा समझ में आ जाएगा कि आप लोगों को पक्का समझ में आ गया है। और कोई डाउट है तो कमेंट करिए कि आप अपने डाउट को लिखकर मुझे भेजिए कि मैं आप उसको कैसे सोल्व कराऊंगा, वो मेरी हेडेक है, लेकिन आप मुझे एटलीस्ट बताइए सी कि आपको प्रॉब्लम आ रही है नहीं आ रही है, तो वो चीज़ें भी आपको लिखनी है। क्लियर? तो पीडीएफ जो है वो आप लोगों को प्रोवाइड करवाई जाएगी, टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ Self Study लिख लीजिए, आप Self Study लिख लीजिए टेलीग्राम के चैनल पर, तो आपको इस तरीके का आइकन नजर आएगा जिसके ऊपर लगभग नौ हज़ार लगभग दस हज़ार के करीब जो है वहाँ पर बच्चे जुड़े हुए हैं, तो वहाँ पर सीधे तौर पे ऐसे कनेक्ट भी हो सकते हैं। तो बहुत जल्द मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you for watching this video.